Hello guys and welcome back to the channel. और मैं आशा करता हूं हमारी ये October से December सीरीज आपकी प्रिपरेशन में हेल्पफुल होगी। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम जानेंगे अदर National Events जो कि October से December की सीरीज में इंपॉर्टेंट है। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं हम ये आज का ये वीडियो। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि हम आज के वीडियो में क्या-क्या देखने वाले हैं। तो आज हम जैसे कि पता है आपको नाइन्थ टॉपिक देखने वाले हैं अदर National Events. बाकी के जो आठ टॉपिक हैं वो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं, जिसका कि लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जिसको कि आप क्लिक करके बाकी के वीडियोस देख सकते हैं। तो आज के वीडियो में हम जानने वाले हैं दोस्तों chief Information Commissioner नए कौन अपॉइंट किए गए हैं उनके बारे में जानेंगे, statue of peace के बारे में जानेंगे, ऑनलाइन और ओटीटी प्लेटफॉर्म जैसे कि हॉटस्टार, नेटफ्लिक्स, इन सबको Ministry of Information and Broadcasting के अंदर ला दिया गया है। तो इस न्यूज आइटम का क्या इफेक्ट होगा ये देखेंगे। 100th kisan rail flag off की गई थी पीएम मोदी द्वारा, इस kisan rail क्या है इसके बारे में जानेंगे और पहली kisan rail कहां से कहां तक चली थी वो भी देखेंगे। Longest ropeway India का वो इनॉग्रेट किया गया था, कहां इनॉग्रेट किया गया है, क्या लेंथ है उसकी, क्या सिग्निफिकेंस है वो देखेंगे। हाई सिक्योरिटी नंबर प्लेट्स को मैंडेटरी कर दिया गया था, इस न्यूज आइटम को देखेंगे। इंडिया की First driverless metro कहां से चली, कौन सी मेट्रो लाइन पे चली, कौन सी सिटी में चली, ये देखेंगे। बिहार का First GlassBridge ये कहां पे इनॉग्रेट किया गया था, इस न्यूज आइटम के बारे में देखेंगे। फिर हम जानेंगे वर्ल्ड की लार्जेस्ट जू यानी कि वर्ल्ड की one of the largest zoo India में बन रही है, वो कहां पे बन रही है, उस न्यूज आइटम को देखेंगे, कौन बना रहा है उसे वो भी जानेंगे। यूपी का दांदूपुर रेलवे स्टेशन जो है उसका नाम चेंज कर दिया है, क्या नया नाम रखा गया है, इस न्यूज आइटम के बारे में देखेंगे। फिर हम देखेंगे EasternDedicatedFreightCorridor का एक पार्ट इनॉग्रेट कर दिया गया था पीएम मोदी द्वारा, तो ये EasternDedicatedFreightCorridor कहां से कहां तक है, वेस्टर्न डेडिकेटेड फ्रीट कॉरिडोर कहां तक है, वो भी मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। RamayanaCruiseService शुरू की जाएगी, ये कहां शुरू की जाएगी, इसमें क्या-क्या चीजें होंगी ये देखेंगे हम। योगासना यानी कि योगा के जो आसन है उसको कॉम्पिटिटिव स्पोर्ट डिक्लेयर कर दिया गया है, इसका सिग्निफिकेंस क्या है ये देखेंगे। और आखिरी में हम जानेंगे Dr. Harshvardhan जो कि अपॉइंट कर दिए गए हैं gavi Board पे, तो गावी के बारे में जानेंगे हम आज के इस वीडियो में। तो पहली न्यूज आइटम देख लेते हैं, new CIC अपॉइंटेड। तो यशवर्धन कुमार सिन्हा, ये नाम बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रख लीजिए, बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। वन लाइन इसमें ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में बहुत इजीली पूछा जाएगा ये। यशवर्धन कुमार सिन्हा ये बन गए हैं हमारे chief Information Commissioner in November 2020। तो आरटीआई एक्ट के अंदर एक chief Information Commissioner अपॉइंट करना होता है, तो वो ये बने हैं यशवर्धन कुमार सिन्हा।
और ये इन्होंने रिप्लेस किसको किया है? श्री बिमल जुल्का, जो इनसे पहले थे वो अगस्त में उनका टेन्योर खत्म हो गया था और नवंबर में अब ये नए अपॉइंट किए गए हैं। तो जैसे कि आपको पता है कि तीन ईयर की टर्म होती है सीआईसी की अंडर आरटीआई एक्ट और मैक्सिमम एज पैंसठ साल, जो भी अर्लियर हो उसकी इनकी इतना टेन्योर होता है। और जो कमिटी इसको अपॉइंट करती है उसमें तीन मेंबर्स होते हैं, पीएम होते हैं, leader of opposition in Lok Sabha होते हैं और यूनियन होम मिनिस्टर होते हैं। तो ये तीन बंदे मिलकर अपॉइंट करते हैं। तो यशवर्धन कुमार सिन्हा नाम आपको याद रखना है। अगली न्यूज आइटम देखते हैं, statue of peace अनवील्ड। तो पीएम ने virtually statue of peace unveil की थी, कहां पे? जेटपुरा पाली राजस्थान में। तो राजस्थान के अंदर है, ये आपको याद रखना है, जेटपुरा पाली राजस्थान में है। और ये है किसकी? On one fifty first birth anniversary of Jain monk, ये नाम याद रखना है, श्री विजय वल्लभ सुरीश्वर जी महाराज। तो इनकी ये स्टैच्यू है जिसको कि कहा जा रहा है statue of peace, Shri Vijay Vallabh Sureshwar ji Maharaj, जो कि एक जैन मॉन्क थे, उनका वन फिफ्टी फर्स्ट बर्थ एनिवर्सरी पे इसको करा गया है। और ये 151 इंच ही लॉन्ग ये स्टैच्यू है जो कि आठ धातुओं से बनी गई है, अष्ट धातु कहा गया है और मेजरली इसमें कॉपर मेटल की है ये। और जो ये सेंट थे ये 1870 में बॉर्न हुए थे और इन्होंने लॉर्ड महावीर का मैसेज पूरी वर्ल्ड में फैलाने में काम किया था। तो ये है statue of peace जो कि पीएम ने अनवील की थी। अगली न्यूज आइटम देखते हैं, online and OTT platform under IB ministry. तो Netflix, Hotstar, Amazon Prime, Voot, ये सब जो ऑनलाइन को कहा जाते हैं OTT platform, over the top platforms, इन सबको ministry of information and broadcasting के अंदर अब कर दिया गया है। पहले ये ministry of electronics and IT के अंडर थे। तो क्या होता था कि जो टीवी, रेडियो, उसके अंदर जो प्रिंट मीडिया है उसके अंदर आपको कुछ रेगुलेशंस फॉलो करनी होती हैं, तो वो सारे रेगुलेशन इन ओटीटी प्लेटफॉर्म के कंटेंट पे जो थे वो नहीं लागू होते थे। तो इसी के कारण जो वहाँ पे फाउल लैंग्वेज और जो जो भी दिखाया जा रहा था वो रेगुलेटेड नहीं थे। तो गवर्नमेंट ने रेगुलेट करने के लिए इनको मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग के अंदर अब कर दिया गया है। और जो ये प्लेटफॉर्म है, हो सकता है इनमें सर्टिफिकेशन रूल्स भी अप्लाई करेगी गवर्नमेंट, अभी वो गाइडलाइंस रिलीज नहीं हुई है, लेकिन आने वाले समय में जो भी कंटेंट ये प्लेटफॉर्म्स डालेंगे उनको अब सर्टिफिकेशन की भी जरूरत पड़ सकती है, क्योंकि इनको अब मिनिस्ट्री ऑफ आईबी के अंडर कर दिया गया है। अगली न्यूज आइटम देखते हैं, हंड्रेड kisan rail जो कि फ्लैग ऑफ कर दी है पीएम मोदी ने। तो ये देख लेते हैं कहां से कहां तक चली थी। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है कि कहां से कहां हंड्रेड kisan rail चली थी। First kisan rail का पूछा गया था एक एग्जाम में, वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो हंड्रेड आप याद कर लीजिए, Sangola in Maharashtra to Shalimar in West Bengal तक ये ट्रेन चली है, ठीक है। तो ये दोनों नाम आपको याद रखने, Sangola in Maharashtra, Shalimar in West Bengal तक।
ये यूनियन बजट 2021 में अनाउंस की गई थी, अगस्त 2020 में फर्स्ट ट्रेन चलाई गई थी, जो कि कृषि रेल और कृषि उड़ान स्कीम के अंडर है। तो इनमें क्या है कि जो फार्मर प्रोड्यूस करते हैं, जो कि पेरिशेबल प्रोड्यूस होता है, फ्रूट्स होते हैं जो खराब हो जाते हैं जल्दी से, उनको जल्दी से जल्दी फार्मर बेच पाए पूरी मार्केट में इंडिया में, और वो खराब वेस्टेज कम हो, उसके अंडर ये स्कीम्स चलाई गई हैं, जिसके अंदर की फार्मर को सब्सिडी दी जाती है 50% तक किसी भी अपने प्रोड्यूस को इंडिया में पहुंचाने के लिए थ्रू these rail और हिमालयन रीजन में थ्रू एयर ऑल्सो, जो कि कृषि उड़ान स्कीम बता रहा हूँ। तो ये स्कीम मैं आपको बता चुका हूँ गवर्नमेंट स्कीम्स एंड मिशन वाले में। तो kisan rail मैंने जैसे बताया मोबाइल कोल्ड स्टोरेज है फॉर पेरिसेबल थिंग्स, और इसके अंदर स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स को हेल्प हुई है। और पहली kisan rail ये पूछा गया था, तो देवलाली इन नासिक से दानापुर इन बिहार तक चली थी, तो वो फर्स्ट रेल थी। तो हंड्रेड आपको अब याद रख लेनी है, Sangola in Maharashtra to Shalimar in West Bengal. अगली न्यूज आइटम देखते हैं, longest ropeway inaugurated by PM. तो 2.3 किलोमीटर लॉन्ग पैसेंजर रोपवे, यानी वो ट्रॉली जो होती है वो 2.5 किलोमीटर लॉन्ग कहाँ इनॉग्रेट की है, जो कि लॉन्गेस्ट है इन वर्ल्ड, वर्ल्ड में सबसे लॉन्गेस्ट है, वो की गई है गिरनार इन जूनागढ़ डिस्ट्रिक्ट। ठीक है, तो 7-8 घंटे की ये क्लाइंब लगती थी लोगों को चढ़ने में, इसके ऊपर एक टेम्पल है तो वहां तक 7-8 घंटे लग जाते थे, अब सिर्फ 7 से 8 मिनट लगेंगे। ठीक है, तो ये टेम्पल तक पहुंचने की गिरनार जूनागढ़ डिस्ट्रिक्ट में रोपवे इनॉग्रेट किया था पीएम ने। इससे रिलेटेड न्यूज, उसमें साथ साथ पीएम ने और क्या क्या इनॉग्रेट किया, newly developed UN Mehta institute of cardiology, जो कि इंडिया का सबसे बड़ा कार्डियोलॉजी हॉस्पिटल है, और किसान सूर्योदय स्कीम, जो कि मैं गवर्नमेंट स्कीम्स एंड मिशन वाले वीडियो में आपको डिटेल में समझा चुका हूं, उसको भी पीएम ने स्टार्ट किया था वर्चुअली, जिससे कि फार्मर्स को दिन के समय गुजरात के इलेक्ट्रिसिटी दी जाएगी। तो ये है Longest ropeway जो कि गिरनार जूनागढ़ डिस्ट्रिक्ट में गुजरात में, जिसको कि इनॉग्रेट किया था पीएम ने। अगली न्यूज पे देख लेते हैं, HSRP high security number plates और कलर्ड कोटेड फ्यूल स्टिकर्स को मैंडेटरी कर दिया गया है मिनिस्ट्री ऑफ ट्रांसपोर्ट और हाईवेज ने, जो व्हीकल्स जो कि 2019 अप्रैल में उनसे पहले जो बेचे गए थे उनमें लगाना कंपलसरी कर दिया गया और इसमें फाइन 5500 से लेकर 10,000 तक किया गया है अंडर मोटर व्हीकल एक्ट। तो HSRP क्या होती है, जो फोटो में देख रहे हैं एल्यूमिनियम प्लेट होती है जो कि व्हीकल पे दो नॉन रिप्लेसेबल लॉक से फिक्स कर दी जाती है। तो उसको अगर आप उतारने की कोशिश करोगे तो वो प्लेट टूट जाएगी, दोबारा नहीं लगा पाओगे। तो ये गाड़ी की चोरियां जो होती थी उसमें नंबर प्लेट बदल के गाड़ियां बॉर्डर क्रॉस करके बेच दी जाती थी, तो ये सब अब नहीं हो पाएगा क्योंकि एक बार ये नंबर प्लेट लग गई तो इसको आप उतारने की कोशिश करोगे तो टूट जाएगी। और सेम वो स्टिकर का, अगर आपने स्टिकर शीशे पे जो लगा हुआ है जो कि पेट्रोल के लिए ब्लू कलर का है और जो डीजल व्हीकल्स हैं उनके लिए ऑरेंज कलर का स्टिकर है, वो अगर उतारने की कोशिश करेंगे तो वो स्टिकर खराब हो जाएगा, आपके शीशे पे दोबारा नहीं चिपका पाएंगे, तो गाड़ी का नंबर आप चेंज नहीं कर पाएंगे। इसलिए ये स्टोलन व्हीकल्स को आइडेंटिफाई करने में हेल्पफुल रहेगा।
इसके अंदर प्लेट के अंदर 10 डिजिट का एक लेजर एनग्रेव्ड पिन भी होता है, जिससे कि आप स्टोलन व्हीकल को पहचान सकते हैं। तो ये HSRP से रिलेटेड न्यूज़ थी। अगली न्यूज़ देख लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, इंडिया फर्स्ट driverless metro. बिना ड्राइवर की मेट्रो कहाँ चली है ये जान लेते हैं। तो first driverless metro was rolled out on 38 kilometre long line 8 या magenta line of Delhi metro. तो दिल्ली मेट्रो की जो मेजेंटा लाइन है, 38 किलोमीटर लंबी लाइन है, उस पे ये driverless metro, इंडिया की पहली driverless metro चलाई गई थी। तो magenta line of Delhi metro आपको ये याद रखना है। और ये सिर्फ दिल्ली की जो लाइन 7 है और 8 पे ही चलाई जाएंगी, क्योंकि उसमें जो एडवांस सिग्नल टेक्नोलॉजी है वो बाकी लाइंस में नहीं है। तो 7 और 8 पे ही driverless metro ये चलेगी, जो कि मेजेंटा लाइन है, ठीक है। अगली न्यूज आइटम देखते हैं, बिहार का First GlassBridge. ये जो आप फोटो में देख रहे हैं ये ब्रिज इनॉग्रेट किया था पीएम, वहां के सीएम है नीतीश कुमार जी ने। तो वो देख लेते हैं कहां पे करा है, राजगीर इन नालंदा डिस्ट्रिक्ट। तो पीएम सीएम है वहां के, उन्होंने इसको इंस्पेक्ट किया था। ये बहुत ही जल्दी खोल दिया जाएगा आम जनता के लिए भी। और ये बनाया गया है on the lines of China's famous Hangzhou glass bridge, जो वहां का फेमस है, उसके बेसिस पे ये बनाया गया। और ये टूरिज्म को प्रमोट करेगा राजगीर नालंदा डिस्ट्रिक्ट के अंदर। तो ये एक तरह से जो वहाँ नेचर सफारी प्रोजेक्ट है उसका ये छोटा सा पार्ट है, जो कि नालंदा बिहार में टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए किया जा रहा है। तो ये बिहार का First GlassBridge जो कि किया गया है राजगीर नालंदा डिस्ट्रिक्ट में। अगली न्यूज देखते हैं, one of the world largest zoo, ये कहां बनने वाली है? ये बनने वाली है जामनगर गुजरात के अंदर। तो रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड ये बना रही है one of the world largest zoo in Jamnagar Gujarat, और जिसके अंदर नंबर ऑफ स्पीशीज और एनिमल एक जगह पे सबसे ज्यादा होंगे वर्ल्ड के अंदर। ये 250 एकड़ का एक प्रोजेक्ट है जिसके अंदर green zoological rescue and rehabilitation kingdom इसको नाम दिया गया है, और इसके अंदर ये एग्जॉटिक एनिमल्स होंगे सारे के सारे। तो ये है वर्ल्ड की लार्जेस्ट जू जो कि रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड बना रही है जामनगर गुजरात के अंदर। अगली न्यूज आइटम देखते हैं फटाफट, यूपी के जो दांदीपुर रेलवे स्टेशन है उसका रीनेम कर दिया गया है। तो ये स्टेट पीसीएस के क्वेश्चन में आ सकता है, इसलिए मैंने आपको बताया इसके अंदर डाला है। तो एक छोटा सा स्टेशन है जो कि लखनऊ वाराणसी रेल सेक्शन के बीच में है, इसका नाम अब क्या कर दिया गया है, मां बारही देवी धाम। तो मां बारही देवी धाम इसका नाम कर दिया गया है दांदीपुर रेलवे स्टेशन का। दोनों आपको नाम याद रखने हैं, ठीक है। तो ये इसलिए किया गया क्योंकि वहां पे एक टेम्पल है मां बारही देवी का इन परासरामपुर विलेज, 6 किलोमीटर इस रेलवे स्टेशन से, तो इसका नाम रीनेम कर दिया गया स्टेशन का। पीएम ने एक सेक्शन इनॉग्रेट करा है EasternDedicatedFreightCorridor का, कहां पे? न्यू बाऊपुर न्यू खुर्जा सेक्शन, जो कि ये 300 किलोमीटर, 350 किलोमीटर का एक सेक्शन है EasternDedicatedFreightCorridor का उत्तर प्रदेश में, ये पीएम ने इनॉग्रेट करा है। तो ये जो डेडिकेटेड फ्रीट कॉरिडोर है ईस्टर्न वाला जो है ये 1840 किलोमीटर लंबा है, आपको पता होगा बहुत से लोगों को। लुधियाना पंजाब से ये कोलकाता वेस्ट बंगाल तक है। ये 1840 किलोमीटर का लंबा डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर जिसमें सिर्फ की सिर्फ मालगाड़ियां चलेंगी और ये जो है जो नॉर्मल ट्रैक्स हैं उनको पैसेंजर गाड़ियों के लिए उसकी कैपेसिटी को खोल देगा और ये जो ट्रांसपोर्टेशन है कॉस्ट वो भी रिड्यूस हो जाएगी इसके अंदर, ठीक है। तो ये एक ऐसे ही वेस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर भी बनाया गया जो कि दादरी ग्रेटर नोएडा से जेएनपीटी जो पोर्ट है नवी मुंबई में वहां से वहां तक बनाया गया। तो ये दोनों आपको याद रखने हैं, ईस्टर्न और वेस्टर्न दोनों डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर कहां से कहां तक है ये पूछा जा सकता है। अगली न्यूज देख लेते हैं, RamayanaCruiseService. तो ramayan cruise सर्विस लॉन्च की जाएगी रिवर सरयू में अयोध्या के अंदर, उत्तर प्रदेश के अंदर, और ये first ever luxury cruise service होगी जो कि सरयू रिवर के ऊपर होगी, नेशनल वाटरवे 40 के ऊपर, ठीक है। तो इसकी जो, ये जो आप फोटो देख रहे हैं इसके अंदर ये एक मॉडल है जो कि जैसे कि होगी ये, इसके अंदर जो है इंटीरियर्स और ऐसे चूज किए जाएंगे जो कि रामायण की थीम के ऊपर होंगे। और ये डेढ़ घंटे की एक, एक से डेढ़ घंटे की एक टूर होगा जिसके अंदर रामचरितमानस के बारे में बताया जाएगा और लास्ट में उनको जो लोग होंगे इसके अंदर उनको सरयू की आरती में पार्टिसिपेट करने का भी मौका मिलेगा। तो ramayan cruise सर्विस लॉन्च की गई है सरयू रिवर में अयोध्या उत्तर प्रदेश में। YogasanaAsCompetitiveSport, तो ministry of Ayush and ministry of youth affairs and sports ने योगा को यानी योग के जो आसन है उसको एक कॉम्पिटिटिव स्पोर्ट में रिकग्निशन दे दिया गया है, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि एथलीट्स हैं और ऑफिशियल्स हैं योगा के, उनको बूस्ट मिलेगा, इसकी पॉपुलैरिटी इंक्रीज होगी। इसको प्लान है कि खेलो इंडिया और यूनिवर्सिटी और यूथ गेम्स में भी ऐड किया जाए, नेशनल गेम्स में ऐड किया जाए, जिससे कि फाइनली इनका ऑब्जेक्टिव ये है इसका कि ये योगासना को ओलंपिक स्पोर्ट की तरह देखते हैं फ्यूचर के अंदर। तो इसीलिए इसका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है इंडिया के लिए। आप जानते हैं जैसे कि yoga day, international yoga day भी मोदी ने ही प्रपोज किया था, तो योगासना को भी कॉम्पिटिटिव स्पोर्ट बनाने का, इंटरनेशनल लेवल ले जाने का ये एक फर्स्ट स्टेप कह सकते हैं इसको लिया गया है। और इसके अंदर 10 स्टेप्स और बताए थे कि कैसे कैसे आगे फ्यूचर में इसको ओलंपिक स्पोर्ट की तरफ ले जाना है। लास्ट न्यूज देख लेते हैं हम आज के इस वीडियो की। Dr. Harshvardhan को अपॉइंट कर दिया गया है जो कि हमारे union health and family welfare के मिनिस्टर हैं। Global alliance for vaccine and immunisation GAVI board पे इनको नॉमिनेट कर दिया गया है, अपॉइंट कर दिया गया है, ठीक है। तो गावी के रिलेटेड हमने जून के current affairs में जाना था कि गावी अलायंस क्या है, जिसमें कि यूके के पीएम ने, बोरिस जॉनसन ने इंडिया को इनवाइट किया था गावी के एक समिट में। तो ये अब इनके मेंबर बन गए हैं Dr. Harshvardhan बोर्ड के मेंबर, और ये रिप्रेजेंट करेंगे south east area regional office को, जो कि पहले म्यांमार होल्ड करता था, ठीक है। और ये रिप्रेजेंट करेंगे जनवरी दो, अ, 2021 से December 2023, दो ईयर के लिए इनको अपॉइंट किया गया है। तो गावी के बारे में थोड़ा सा फटाफट से देख लेते हैं। तो ये एक तरह से एक अलायंस है जो कि जो गरीब देश हैं, जो पुअर लोग हैं, उनको जो वैक्सीन्स मिल सकें, उनको जो डिसीजेस एपिडेमिक्स हैं उनसे वो बच सकें, जो पावर नेशंस हैं उनको ये वैक्सीन्स प्रोवाइड करने का काम करता है ये, ठीक है।
और जो बोर्ड है वो किस लिए रिस्पॉन्सिबल है? Strategic direction and policy making, और उनके ऑपरेशन को ओवरसी करता है और उनके प्रोग्राम इंप्लीमेंटेशन को भी ओवरसी करता है। और डॉक्टर नगोजी ओकोंजो इलीवा, ये नाम याद रखने की जरूरत नहीं है, पर ये इसके करंट चेयरमैन है GAVI Board के। ठीक है दोस्तों, ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें कि हमने अदर National Events देखे जो कि इंपॉर्टेंट है हमारे ExamNation पॉइंट ऑफ व्यू से। दोस्तों ये वीडियो आपने यहाँ तक देख ही लिया है तो ये आपको पसंद आया ही होगा, तो इसलिए इसे एक लाइक दबा दीजिए, वही एक हमारा रिवॉर्ड है इतनी मेहनत का। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को हिट कर दीजिए, जिससे कि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन भी आपको टाइमली मिलती रहे। तो दोस्तों अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में जिसमें कि हम जानेंगे प्राइजेस एंड अवार्ड्स जो कि October से December current affairs में न्यूज में रहे थे, उनके बारे में जानेंगे डिटेल से। तब तक के लिए bye bye and happy learning.